Everyone, welcome back to my channel. So इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था quadratic equations के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सो आज हमने करने हैं इसी चैप्टर पे बेस, इस फॉर्मूले बेस पे कुछ क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर आपने वो वीडियो चेक नहीं करी है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वाली, तो मैं इस चैनल, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस दूसरी वीडियो का लिंक शेयर कर दूंगी, आप उसमें वो वीडियो चेक कर सकते हैं। तो आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आज का हमारा क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन आज हमारा वन मार्क क्वेश्चन है। ये वन मार्क क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि ये स्कोरिंग होते हैं। One mark question, MCQ based questions जो होते हैं वो, क्योंकि इसमें गलती होने की कोई चांस नहीं होते हैं और हम वन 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 मार्क्स को जब हम सिक्योर कर लेते हैं तो हम तो हम अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। अगर एम सी क्यू ट्वेंटी हैं तो ट्वेंटी में से अगर हम ट्वेंटी मार्क्स ले लेंगे तो एक स्कोरिंग हमारा जो हो जाता है पेपर हो जाता है। तो इसलिए वन मार्क क्वेश्चंस भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, if no roots of the equation x square minus p x plus one is equal to zero is real. उसने बता दिया है कि इसका कोई भी रूट जो है रियल नहीं है। Then values of P, तो वैल्यूज़ ऑफ पी कहाँ कहाँ तक लाई करेंगी? जो वैल्यूज़ ऑफ पी हैं वो हमारी कहाँ से कहाँ तक लाई करेगी? माइनस टू से लेकर टू के बीच में लाई करेंगी, क्योंकि उसने हमने बोल दिया है कि x square minus p x plus one is equal to zero, no root is real. इसका कोई भी रूट रियल नहीं है। तो वैल्यूज़ ऑफ पी कहाँ से कहाँ तक लाई करेंगी? तो वैल्यूज़ ऑफ पी लाई करेंगी माइनस टू से टू तक, नेगेटिव टू पॉजिटिव लाई करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा quadratic equation का, if minus five is a root of quadratic equation two x square plus p x minus fifteen is equal to zero, find the value of p. उसने हम, उसने हमें एक इक्वेशन दे दी है, इसमें हमें a x square plus b x plus c की वैल्यू हमें दे दिया है। ए क्या हुआ टू, बी क्या हुआ पी और सी क्या हुआ माइनस फिफ्टीन। हमारे पास तो इक्वेशन क्वाड्रेटिक की सारी पॉजिटिव टर्म्स में है ना, तो इसलिए हम सी को उसके साइन के साथ ही कैरी करेंगे। जैसे सी की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे minus fifteen. If minus five is a root of the equation, उसने हमें एक रूट ऑलरेडी दे दिया है, तो अगर हम एक रूट हमें ऑलरेडी मिल चुका है, इसका मतलब वो एक्स की वैल्यू को सेटिस्फाई करेगा। मतलब हम उसमें एक्स की वैल्यू अगर माइनस फाइव डालेंगे तो हमें पी की वैल्यू मिल सकती है, क्योंकि वो तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा ना। अगर माइनस फाइव इसकी वैल्यू है तो वो इसमें हमें एक्स की वैल्यू जब हम माइनस फाइव डालेंगे तो वो ज़ीरो के इक्वल ही आएगी। ज़ीरो के इक्वल आएगी तो हमें वहाँ से पी की वैल्यू मिल जाएगी, क्योंकि एक वेरिएबल तो हमने एलिमिनेट कर दिया एक्स की वैल्यू पुट करके। अब हमारे पास कौन सा वेरिएबल बचा इस इक्वेशन में, पी ही बचा है। तो जब हम एक्स की वैल्यू डालेंगे हम minus five whole square plus p minus five minus fifteen, नेगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव ही होता है बिकॉज माइनस माइनस पॉजिटिव हो जाता है, तो twenty five into two is fifty minus fee minus five p minus fifteen, तो fifty minus fifteen thirty five and it's minus five p. Five p को माइनस फाइव पी को हम इधर ले जाएंगे और थर्टी फाइव यहीं रहेगा, तो फाइव पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, थर्टी फाइव। यहाँ से पी की वैल्यू आ गई हमारे पास सेवन, तो यहाँ पे हम सेवन पुट कर देंगे। मतलब हमारी इक्वेशन क्या बन जाएगी, two x square plus seven x minus fifteen. उससे हमने हमसे सिर्फ पी की वैल्यू पूछी है, तो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, सेवन। ये था हमारे पास एक टू मार्क क्वेश्चन। अभी हमने एक दो क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करे हैं। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम और इंपॉर्टेंट और, और ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। अगर आपको कोई भी डाउट है, आपके पास और क्वेश्चंस हैं जो थोड़े ट्रिकी हैं, आपसे सॉल्व नहीं हो रहे, तो आप उसे कमेंट में लिख सकते हो। उसका, उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो अलग से बना दूंगी ताकि आपके डाउट्स भी क्लियर हो जाएं। सो आज की वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम और इम्पॉर्टेंट quadratic equations के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। Thank you.